Hello, good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप देख रहे हैं लेक्चर को, ठीक है, रिकॉर्डेड है तो अपने कन्वीनियंस के हिसाब से देखेंगे ना। कल भैया मैं चाय कॉफ़ी भूल गया था अपनी, हाँ, ट्वेंटी की जगह सिक्सटीन लिख दिया, पाप हो गया बहुत बड़ा, ठीक है। आज कोशिश करेंगे ऐसी गलती ना हो, थोड़ा माफ़ कर दिया करो यार। बड़े बड़े लोग छोटी छोटी गलती करते रहते हैं, लेकिन बड़ी गलतियाँ नहीं होनी चाहिए ना। आज भैया हम फिर बहुत जोश में सोच के आए हैं कि इतना पढ़ा लेंगे, लेकिन हमें लग नहीं रहा है, आराम आराम से पढ़ाएँगे तो पता नहीं, देखो। लेकिन सारे टॉपिक ईजी हैं, ईजी नहीं है, छोटे छोटे टॉपिक हैं, इससे क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी कम होती है। कल वाले से प्रोबेबिलिटी ज़्यादा थी, इसलिए आराम से कराया था बहुत सारा। तो कल वाले से एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। होपफुली भैया आपने कल वाला रिवाइज किया होगा, है ना, समझ में आया होगा। तो वैसा ही क्वेश्चन है, एच हाइट से ब्लॉक को छोड़ दिया है, स्टार्ट हुआ है। अब वो कह रहा है हाइट कितनी हो, कम से कम, कम से कम कितनी हाइट हो कि ब्लॉक आए ये यहाँ पहुँच जाए। और ये ए ये क्या है, ऐसा नहीं होता, सर्कुलर ट्रैक नहीं होता, ऐसे ऐसे क्या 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 क्या, ऐसे ऐसे या फिर ऐसे ऐसे। रोलर कोस्टर देखे हो, देखे हो रोलर कोस्टर, टीवी में देखे हो, रियल में देखे, टीवी में देखे हो, ऐसे जाता है फिर ऐसे चला जाता है, ऐसे ऐसे, ठीक है, थोड़े अगल बगल होते हैं। तो ब्लॉक ऐसे आएगा, ऐसे ऊपर जाएगा, फिर यहाँ से निकल जाएगा। तो क्वेश्चन ये है कि मिनिमम कितनी हाइट हो, आर के टर्म्स में बतानी है, आर के टर्म्स में सर्कुलर ट्रैक है ये, कि ये ए पॉइंट तक पहुँच जाए, मतलब सर्कल कंप्लीट कर ले, सर्कल कंप्लीट कर ले। शुरू कैसे करें, वर्क पावर एनर्जी नहीं लगानी है, ठीक है, नहीं लगानी है। अरे सर जी चलो एक काम करते हैं, एक बात बताओ, अगर ब्लॉक यहाँ तक पहुँच रहा है, घूम फिर के यहाँ तक पहुँच जा रहा है, यहाँ तक पहुँच जा रहा है किसी भी स्पीड से, ठीक है, तो भैया यहाँ सर्कल कंप्लीट किया ना उसने। अगर तुम हाइट बहुत मिनिमम रखोगे, मिनिमम हाइट की बात कर रहे हैं, तो जो स्पीड मिलेगी वो भी क्या होगी, मिनिमम। तो यहाँ पे मिनिमम स्पीड कितनी होनी चाहिए?
कितनी होनी चाहिए याद करो। Yes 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 yes, V minimum होनी चाहिए रूट फाइव जी आर। कितनी होनी चाहिए? रूट फाइव जी आर। अब भैया रूट फाइव जी आर कम से कम होनी चाहिए, तो कहाँ से मिली है? यहाँ से मिली, तो यहाँ से यहाँ लगा सकते हो, तो यहाँ लगा सकते हो वर्क पावर एनर्जी यहाँ और यहाँ के बीच में, है ना, लगा दे। क्या लगेगी? U I plus K I, U F plus K F. यहाँ की तो मिल गई ना हमको, कितनी? रूट फाइव जी आर कम से कम। तो जब ये कम होगी, मिनिमम होगी, तो ये हाइट भी क्या होगी? मिनिमम। तो हम इस केस में मिनिमम हाइट निकाल रहे हैं। अब एक किलोमीटर ऊपर से आएगा तो वे, निकल ही जाएगा, है ना, सॉरी चिल्लाने के लिए। और एक किलोमीटर ऊपर से आएगा तो बहुत बहुत तेज स्पीड से आएगा, फिर तो निकल ही जाएगा, फिर कोई दिक्कत नहीं है। कम हाइट में दिक्कत है, तो कम से कम इतनी स्पीड होनी चाहिए। तो कम से कम इतनी स्पीड होनी चाहिए, तो कम से कम कितनी हाइट होनी चाहिए देख लेते हैं। इनिशियली हाइट कितनी है भाई? H M G H. Initially speed कितनी है? ज़ीरो। फाइनल हाइट कितनी है? ज़ीरो। हम यहाँ और यहाँ में लगा रहे हैं, यहाँ यहाँ में, ठीक है। और फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी है? M V square by two. तो एम जी एच कितना आ गया? M V square by two. V कितना आ गया? रूट टू जी एच, ठीक है। डायरेक्टली we को रूट टू जी एच भी पुट कर सकते थे। अब वी कितनी है? अगर मिनिमम स्पीड की बात कर रहे हो तो हाइट भी कौन सी होगी? मिनिमम, है ना। कितनी है minimum speed? Root five G R, root two G H minimum. भैया स्क्वायर कर दो तो five G R is equal to two G H minimum. कितना आ गया एच मिनिमम? मान two point five are. क्या टफ था बताओ? टफ था नहीं ना? तो भैया यहाँ यहाँ मैं वर्क पावर लगा दी, तो वर्क नहीं थोड़ा, और यहाँ हमको पता है कितनी होनी चाहिए? रूट फाइव जी आर, तभी कंप्लीट करके यहाँ पहुँच पाएगा। समझ में आया? <coughs> कोई दिक्कत नहीं? बढ़े आगे। ये भाई देखो ऐसा है, ये लीनियर मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी वाले क्वेश्चन दो तीन हमको दिख गए थे, तो हमने कहा ये भी करा दें। हमको पता है काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, क्या होता है?
M V square by two होता है है ना? इसको लिख सकते हैं, क्यों? M V square by two into M by M, ये तो वन ही तो है, क्या है? वन एम बाय एम कितना हो जाएगा? M square V square upon two M. What is M square V square? M V का whole square upon two M. What is M V? Momentum. Kinetic energy कितनी हो गई? मोमेंटम का whole square upon two M. तो इस फॉर्मूले का यूज़ करना है बहुत जगह, तो ये याद कर लो, नोट कर लो, जहाँ करना है कर लो। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? P square upon two M. ये पी क्या है? पी है मैग्नीट्यूड, मतलब क्योंकि ये स्केलर है, ये वेक्टर होता है, तो हम सिर्फ वैल्यूज ले रहे हैं, स्केलर वैल्यूज, पी का मैग्नीट्यूड, ठीक है। अब इस फॉर्मूला का यूज कर रहा है, कभी भी काइनेटिक एनर्जी मोमेंटम में रिलेशन आया उसको लगा देना। अब if the linear momentum is increase by 50%, चलो ठीक है, काइनेटिक एनर्जी कितनी इंक्रीज होगी? काइनेटिक एनर्जी कितनी इंक्रीज होगी? देखो प्रोपोर्शनैलिटी से भी कर सकते हैं, प्रोपोर्शनैलिटी से भी कर सकते हैं। अगर डबल ट्रिपल हो, हाफ हो, स्क्वायर हो, रूट हो, तो प्रोपोर्शनैलिटी यूज कर लिया करो डायरेक्टली। स्क्वायर कर रहे हो, डबल कर रहे हो, फोर टाइम्स कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो। अब यहाँ 50% में काम करते हैं, इज्जत से कर लेते हैं, ठीक है। मान लेते हैं पहले, इनिशियली पहले, है ना, हमारा काइनेटिक एनर्जी के है, मोमेंटम पी है, तो एक क्वेश्चन क्या बन जाएगी? K is equal to P square by two M, कोई दिक्कत नहीं है। अब बाद में, बाद में आफ्टर, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर इंग्लिश ज़्यादा बोलो, कुछ बच्चे कह रहे हैं हिंदी ज़्यादा बोलो, सर जाएं कहाँ, तो हम दोनों बोल रहे हैं। बाद में मान लो के डैश हो गई, है ना, और उसको लिख दिया हमने पी डैश का, पी डैश का मोमेंटम पी डैश हो गया अपॉन टू एम, ठीक है, कोई समस्या नहीं। अब भैया पी डैश है कितना, 50% बढ़ा दिया, तो पी डैश कितना है, P plus 50% of P, आगे नहीं बोलो तो भाई P dash is equal to P plus 50% क्या होता है, 50 by hundred P, P plus P by two, three P by two. ये भैया इसको स्टार लगा लो, कहीं लिख लेना इसको, ठीक है, शॉर्ट नोट्स में जहाँ तुम बनाते हो।
क्वेश्चन आया, कहोगे कि क्या हो गया? मोमेंटम हो गया थ्री पी बाई टू, नया मोमेंटम हो गया। तो नई काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी? थ्री पी बाई टू का whole square upon two M. Three का स्क्वायर नाइन, टू का square four, nine by four P square by two M. तो भाई ये बताओ ये क्या लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है? जगह नहीं है, जगह नहीं, जगह नहीं है, एक मिनट रुकना। जो नई काइनेटिक एनर्जी आई है यही लिख लेते पहले, फिर बढ़ेंगे आगे। तो ये हो जाएगा नाइन बाय फोर, अरे यार ठीक है, nine by four, what is P square by two M, पहले वाली, पहले वाली, तो पहले वाली काइनेटिक एनर्जी के डैश कितनी आ गई? नाइन बाय फोर पहले वाली काइनेटिक एनर्जी। ऐसी कर लिया करो, बस हमको दिखता है फिफ्टी परसेंट डायरेक्ट क्या होता है, हाफ होता है, तो हाफ ऐड कर दिया है ना। अब इसको थोड़ा सॉल्व करो, के डैश कितनी आई है? नाइन बाय फोर के, इसको लिख सकते हैं क्यों, टू पॉइंट टू फाइव के, ये कितना है? One plus one point two five नहीं है तो मैं तो लगा रहा प्योर, तो ये क्या लिखा है? K plus one point two five K, K plus के को अलग कर लिया, के सौ परसेंट है, ठीक है। हमें देखना कितना बढ़ गया, कितना बढ़ गया, तो हमने वैसे एक के अलग कर लिया, ठीक है, और बचा one point two five K. What is one point two five? One twenty five by hundred K, तो कितना आ गया? ये समझाने के लिए था, हम देखना कैसे करेंगे मन में। One twenty five percent of K. भैया परसेंटेज वाले बहुत कुछ ना आते हैं नीट में, ठीक है। तो अगर इसमें दिक्कत आ रही है तो आठवीं किताब उठाओ मैथ की, सातवीं की जब भी पढ़-, पढ़े थे परसेंटेज, क्योंकि उसके बिना काम नहीं होगा, है ना। और लगा डालो एक्सरसाइज परसेंटेज वाली, फ्रैक्शन वाली, परसेंटेज वाली, कितना आ गया? वन ट्वेंटी फाइव परसेंट बढ़ गया। हम कैसे करते हैं देखो, मन में करना हो, मन में सर इतना लंबा करेंगे तो सर ये तो पागल हो जाएंगे। अब देखो मन में कैसे करें, मन में।
लो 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 लो। हाँ काइनेटिक एनर्जी क्या थी? P square by two M तो काइनेटिक एनर्जी डिपेंड करती है पी स्क्वायर पे। किस पे? काइनेटिक एनर्जी डिपेंड करती है। मास चेंज तो हो नहीं रहा, बॉडी वही है। इस पे डिपेंड कर रही है? पी स्क्वायर पे। अब अगर के फिफ्टी परसेंट बढ़ जाएगी, फिफ्टी परसेंट मतलब point five, sorry P P अगर फिफ्टी परसेंट बढ़ जाएगा, फिफ्टी परसेंट बढ़ जाएगा मतलब आधा और बढ़ जाएगा, कितना हो जाएगा? One point five P, one point five P. के किस पे डिपेंड करती है? पी स्क्वायर पे। तो पी स्क्वायर कितना हो जाएगा? वन पॉइंट फाइव का स्क्वायर करो, two point two five P square. तो क्योंकि काइनेटिक एनर्जी पी स्क्वायर पे डिपेंड करती है तो काइनेटिक एनर्जी भी कितनी हो जाएगी? Two point two five kinetic energy. नहीं वाली। अब क्योंकि 2.25 हो चुकी है तो एक्चुअली में क्या लिखा है? ये लिखा हुआ है one plus one point two five of K. तो ये वन क्या होता है? ये होता है सौ परसेंट। ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव परसेंट। समझ में आया? ऐसे भी कर सकते हैं। लो इतने में हो गया, कितने में हो गया? इतने में हो गया। पूरा सॉल्व नहीं करना है, पूरा ऐसे इज्जत से कर रहे हैं। या फिर तुम्हें देख लो ना, ये भी हटाओ, ये भी हटाओ, यहाँ वन मल्टीप्लाई में है ना, कितना मल्टीप्लाई में है? वन। तो वन के कितना हो गया? टू पॉइंट टू फाइव के, मतलब टू ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो हंड्रेड परसेंट से, हंड्रेड परसेंट से काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई? टू ट्वेंटी फाइव परसेंट हो गई। तो बढ़ कितनी गई? हंड्रेड से टू ट्वेंटी फाइव हो गई तो वन ट्वेंटी फाइव बढ़ गई। ठीक है, वन ट्वेंटी फाइव लिख देते हैं, वन ट्वेंटी फाइव परसेंट बढ़ गई। ये बात समझ में आती है? ऐसे भी कर सकते हैं मन में, इतना सॉल्व करने की ताता थैया करने की जरूरत नहीं है, पेपर में इतना टाइम नहीं होता। लो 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 लो, डायरेक्टली काइनेटिक एनर्जी क्या होती है? P square by two M. Momentum बढ़ाया है एन टाइम्स, तो काइनेटिक एनर्जी पी स्क्वायर पे डिपेंड करती है। अगर गाइस मोमेंटम हो जाएगा एन पी, एन टाइम्स हो जाएगा, तो पी स्क्वायर कितना हो जाएगा? एन पी का होल स्क्वायर।
मतलब एन स्क्वायर पी स्क्वायर तो पी स्क्वायर जो था वो कितना हो गया? N square P square kinetic energy P square पे डिपेंड करती है तो अगर पी स्क्वायर में एक एन स्क्वायर आ गया पी स्क्वायर में क्या आ गया? एन स्क्वायर आ गया तो इसमें अगर एन स्क्वायर आ गया, ये एन स्क्वायर बढ़ गई तो ये भी कितना बढ़ जाएगा? एन स्क्वायर काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी? एन स्क्वायर टाइम खत्म। ऐसे करना होता है। लो लो लो। ठीक है? ये तुम ट्राई करना। ये तुम कर लोगे। ये तुम ट्राई करना। काइनेटिक एनर्जी 300 परसेंट बढ़ गई है मतलब 100 थी, अब 300 बढ़ गई। 400 हो गई 400 परसेंट मतलब फोर टाइम्स हो गई। काइनेटिक एनर्जी फोर टाइम्स हो गई तो मोमेंटम कितने टाइम्स हो जाएगा? ट्राई करना होमवर्क ठीक है, लल्लू पंजू क्वेश्चन थे प्रोपोर्शनैलिटी वाले, है ना, तुमने बहुत किए भी है। अगर अभी भी तकलीफ़ है उसमें तो फिर भी एक बार कोई बुराई नहीं है ट्राई करने में। उई, नहीं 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 नहीं, आराम से आराम से। उसको मत पढ़ो, जो लिखा है मत पढ़ो उसको, ठीक है? एक बार में नहीं पढ़ना है, नहीं पढ़ना है। क्या लिखा है? अरे हाँ कंजर्वेटिव एंड नॉन कंजर्वेटिव हमने अभी तक क्या पढ़ा है कंजर्वेटिव नॉन कंजर्वेटिव के बारे में? अरे अरे नहीं नहीं नहीं। हाँ क्या पढ़ा है हमने कंजर्वेटिव नॉन कंजर्वेटिव के बारे में? कि नॉन कंजर्वेटिव कौन होता है? फ्रिक्शन सब ही एनर्जी बर्बाद कर देता है हीट लॉस हीट लॉस ये पढ़ा है हमने। और कंजर्वेटिव क्या करता है? हीट लॉस नहीं करता है एनर्जी स्टोर कर लेता है। लेकिन अगर तो पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन होती है, वो कंजर्वेटिव की वैसे ही होती है, क्योंकि वो तो स्टोर कर नहीं रहा का ही पोटेंशियल नॉन कंजर्वेटिव वैसे हीट लॉस बस। ये हमने पढ़ा है, लेकिन इज़्ज़त से डिफाइन करना है, इज़्ज़त से। तो कैसे डिफाइन करेंगे? देखो, पहली बात तो conservative non conservative heat loss की बात करें यस हीट लॉस <laughs> ये कौन सी English no heat loss yes heat loss यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब पहला पढ़ते हैं पाथ पाथ पे क्या पाथ क्या? Conservative work done by conservative force does not depend on path travelled and work done by conservative force sorry work done by conservative force does not depend on the path work done by non conservative force depends on the path. इसका मतलब क्या है? देखो, एक बात बताओ, कुछ याद है तुम्हें? चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है? Minus of work done by conservative force ये हमने डिफाइन किया था। तो work done by conservative force क्या होता है? Minus change in potential energy.
ठीक है? अगर हम इसको देखें सिर्फ़, इसको, ये ब्लॉक है है ना? एम मास का है। इसको हम ऊपर ला रहे हैं तीन रास्ते से। एक बार ऐसे ले आ रहे हैं, एक बार ऐसे ले आ रहे हैं, एक बार ऐसे ले आ रहे हैं, ठीक है? यहाँ ला वही रहे हैं, घूम फिरा के। ये हाइट कितनी है इसकी? हाइट कितनी है? एच एच ऊपर ला रहे हैं। तो ये बताओ तीनों केस में, तीनों केस में वन, टू और थ्री केस में तीनों में चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, ये बताओ। अरे जरा यहाँ ले आ रहे हो, कितनी, कितना ऊपर ले आए एच, तो कितनी बढ़ गई, कितनी बढ़ गई? एम जी एच, बढ़ी कि नहीं बढ़ी? चाहे तुम यहाँ से ले आओ, चाहे यहाँ से ले आओ, चाहे यहाँ से ले आओ, नेट कितना ऊपर आए एच, तो पोटेंशियल कितनी बढ़ी एम जी एच। तो पाथ पे डिपेंड नहीं कर रही है, कहाँ से आ रहे हो उससे फर्क नहीं पड़ रहा है, सिर्फ किस पे डिपेंड कर रही है, पोजीशन पे, कि इनिशियल पोजीशन कहाँ है, फाइनल पोजीशन कहाँ है। ये बात समझ में आती है? तो चेंज इन पोटेंशियल किस पे डिपेंड करती है, ओनली पोजीशन पे, पाथ पे डिपेंड नहीं करती। तो जब, जब ये पाथ पे डिपेंड नहीं करती तो ये भी पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा। इस केस में तीनों का वर्क डन क्या है, क्या है? माइनस डेल यू, तो माइनस एम जी एच। ये बात क्लियर है? तो कंजर्वेटिव का जो वर्क है वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता, सिर्फ किस पे डिपेंड करता है, पोजीशन पे। तो कंजर्वेटिव का वर्क पाथ पे डिपेंड नहीं करता। फील आ गई? M G H, G H आए तो वहीं पे एम जी एच, कितनी हाइट ऊपर आए एच, कितनी बड़ी potential energy M G H. इसका पाथ पे डिपेंड करता है। कैसे, कैसे लो देखो, नॉन कंजर्वेटिव क्या होता है भैया, एग्जाम्पल दो, एग्जाम्पल, ठीक है, एग्जाम्पल दो। सर जी फ्रिक्शन, कौन सा फ्रिक्शन? काइनेटिक फ्रिक्शन, चिंगारी निकलती है उसमें, है ना, चिंगारी हीट लॉस होता है। चलो एक डब्बा है, ठीक है, क्या कर, ठीक है, तुम किसका आ रहे हो उसको, चलो इसको बात बात करते हैं, पहले थोड़ा देख लेते हैं, इसको ही देख लेते हैं।
पाथ पे depend work done work done path पे डिपेंड नहीं करता, ठीक है, वो हमने देख लिया। सिर्फ़ किस पे डिपेंड करता है? चेंज इन पोजीशन पे। इस पे डिपेंड करता है? इनिशियल पोजीशन पे और फाइनल पोजीशन पे। Work done in a close loop is zero इसका क्या मतलब है? लूप का मतलब क्या होता है? गोला। नहीं बेटा, लूप का मतलब ये होता है घूम फिर के वहीं आ गए। घूम फिर के वहीं आ गए। अगर तुम घूम फिर के दुनिया घूम के वहीं आ जाओगे, दुनिया घूम के वहीं आ जाओ गुरु, क्यों? चेंज इन पोटेंशियल जी क्या हो जाएगा? पहले भी उसी हाइट पे थे, वहाँ पे उसी हाइट पे आ गए, पहले की हाइट भी वही है, बाद की हाइट भी वही है, वही है। चेंज कितना हुआ? चेंज कितना हुआ? ज़ीरो। तो हाइट में चेंज कितना हुआ? ज़ीरो। क्या हो जाएगा? ज़ीरो। अगर घूम फिर के वहीं आ गए क्लोज लूप में तो वर्क डन क्या होगा? ज़ीरो। ये बात समझ में आती है? क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी बढ़ी ना घटी, ना घटी ना बढ़ी। पोटेंशियल एनर्जी चेंज कितना आया? ज़ीरो। तो work done by conservative force क्या हो गया? ज़ीरो। ये बात क्लियर है? और नो हीट लॉस, ठीक है। ये तो एग्जांपल लिखे हैं हमने, पढ़े थे ग्रेविटेशनल इलेक्ट्रोस्टैटिक स्प्रिंग फलाना ठिकाना। अब आते हैं इस पे नॉन कंजर्वेटिव पे। इसमें work done in a close loop zero नहीं होता, एकदम उल्टे हैं। ये पाथ पे डिपेंड नहीं करता, ये पाथ पे डिपेंड करता है, ये पोजीशन पे डिपेंड नहीं, ये पोजीशन पे डिपेंड करता है, ये पोजीशन पे डिपेंड नहीं करता। यहाँ भैया लूप में वर्क डन क्या है? ज़ीरो। यहाँ लूप में वर्क डन ज़ीरो नहीं है। देखते हैं क्यों ज़ीरो नहीं है। तुम डब्बा खिसका के जा रहे हो, ठीक है, तुम फोर्स लगा रहे हो डब्बे पे, एफ फोर्स लगा रहे हो, काइनेटिक फ्रिक्शन कहाँ लगेगा? पीछे, ठीक है, कहाँ लगेगा? पीछे। तुम भैया इसको एस एस आगे ले गए, एस आगे ले गए, work done by kinetic friction कितना हुआ? कितना हुआ? Force displacement, displacement sorry displacement आगे, फोर्स पीछे, अपोजिट है, 180 है, तो minus F into S, minus F into S, ठीक है। अब क्या सर जी अगर वापस ले आएँगे तो वर्क डन ज़ीरो नहीं हो जाएगा? चलो ट्राई करते हैं। अब तुम वापस ले आओ उसको, वहाँ से वापस ले आओ, वहाँ तक ले गए तुम मेहनत करके। अरे यार बंदा बहुत लंबा बन जा रहा। अब ठीक है, अब तुम वापस ले आ रहे हो उसको। अब ये बताओ अब फ्रिक्शन कहाँ लगेगा? फ्रिक्शन सर जी इधर लगेगा। अरे बेटा वो स्लिपिंग को अपोज करता है ना, अब यहाँ ले आ रहा हो ना उसको, कहाँ लगेगा? पीछे। डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है? इस तरफ, ठीक है। फिर दम लगानी पड़ेगी, यहाँ से दम लगाई।
हीट लॉस यहाँ से दम लगा रहे हीट लॉस समझ में आ रहा है? अब फिर से वर्क डन क्या हो गया? देखो निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव तुम तो पॉजिटिव वर्क कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। तुम्हारा फोर्स भी है डिस्प्लेसमेंट भी है, तुम्हारा पॉजिटिव वर्क है। फ्रिक्शन को देखो हमें नॉन कंजर्वेटिव फोर्स को देख रहे हैं। फोर्स कहाँ लग रहा है? पीछे। डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है? इस तरफ़। फिर से नेगेटिव वर्क डन आएगा। Minus F K into S कितना आ गया? Minus two F K S तो भैया क्लोज लूप में वर्क डन ज़ीरो नहीं होता है। घूम फिर के वहीं आ गए वर्क डन ज़ीरो नहीं है। जाते वक्त भी हीट लॉस हुआ, है ना? पूरी हीट निकल गई शरीर से, है ना? चिंगारी स्लिपिंग हो रही है, चिंगारी निकल रही है, देखो। ऐसे में भी निकली चिंगारी, ऐसे में भी निकली, है ना? ऐसे में भी नेगेटिव वर्क, ऐसे में भी नेगेटिव वर्क। तो फ्रिक्शन का वर्क डन ज़ीरो नहीं होगा और जितना खिसकाओगे उतना लंबा पाथ होगा। सीधे जाओगे छोटा पाथ, टेढ़े मेढ़े जाओगे लंबा पाथ। लंबे पाथ में ज़्यादा खिसकाना पड़ेगा, ज़्यादा हीट लॉस होगा। तो पाथ पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? पाथ पे। पोजीशन पे डिपेंड नहीं करता, डिपेंड्स ऑन the path. इसका वर्क डन किसकी बात हो रही है? वर्क डन की। पोजीशन पे डिपेंड नहीं करता और क्लोज लूप में ज़ीरो नहीं है, देख लिया। जाते वक्त भी लॉस हुआ, आते वक्त भी लॉस हुआ, डबल लॉस हो गया, कैंसिल नहीं हुआ, ठीक है। कौन सा है? काइनेटिक फ्रिक्शन और विस्कस। विस्कस भी क्या होता है? लिक्विड में होता है, वो भी फ्रिक्शन ही है। चलो बड़ी बड़ी बात तो हो गई, ये तो फील ले ली हमने। ये किसका है? ये किसकी बात हो रही थी? कंजर्वेटिव की। और ये किसकी बात हो रही थी? बाद में तो कहो क्या पढ़ा दिया, क्या पढ़ा दिया, नॉन कंजर्वेटिव। आज थोड़ा ज्ञान की बात करेंगे, है ना। तुम लोगों को मोटिवेशन भी चाहिए होता है, बूस्टर। अरे यार सही लिखा था, हाँ ठीक है, चलो लो। अब इस पर क्वेश्चन कैसे आते हैं देख लो। हमने क्या कहा था? वर्क डन पाथ पे डिपेंड नहीं करता, कंजर्वेटिव की बात कर रहे हैं, पाथ पे डिपेंड नहीं करता। तो किसी भी पाथ से ले आओगे, ऐसे ले आओगे ब्लॉक को, ऐसे ले आओगे, ऐसे ले आओगे, वर्क डन क्या होगा? सेम। तो अगर आप ए से बी में जा रहे हैं, चाहे वन से जाएं, टू से जाएं या थ्री से जाएं, किसी भी पाथ से जाएं, किसी भी पाथ से दुनिया घूम के वापस आ जाए, यहाँ से यहाँ, सब में वर्क डन क्या होगा? सेम, क्योंकि सबका वर्क डन क्या है? सिर्फ पोजीशन पर डिपेंड कर रहा है। ए से बी में जा रहे हो, वर्क डन सेम रहेगा, ठीक है, वही लिखा हुआ है, पाथ पे डिपेंड नहीं करता, इंडिपेंडेंट ऑफ पाथ। और क्लोज लूप में कितना होता है? जीरो। तो अगर आप ए से बी तक गए और बी से ए में वापस आ गए तो work done by conservative force कितना होगा? जीरो। क्योंकि क्यों, क्योंकि क्या हो गया, लूप बन गया ना यार, घूम फिर के वहीं आ गए, घूम फिर के वहीं आ गए, तो भैया नेट वर्क डन जीरो। तो जाने का वर्क डन प्लस आने का वर्क डन कितना हो जाएगा? Zero. Work done A to B, A B plus work done B to A, B A is equal to zero. Work done A B is equal to minus work done B A. इसका बहुत रोल है, ठीक है, क्लियर है। चलो ये क्वेश्चन है, work done by gravity along all three path. Gravity क्या होती है? कंजर्वेटिव, पाथ पे डिपेंड नहीं करता, चाहे ब्लॉक को यहाँ से ले आओ, यहाँ से, यहाँ से ले आओ, यहाँ से ले आओ, वर्क डन क्या रहेगा? सेम। तो बड़ा इजी था, चीटिंग है तो एग्जाम्पल वाले बता दिया। हाँ ये थोड़ा ट्रिकी है, इंग्लिश में लिखा है, पढ़ो। एक मिनट दे रहे हैं हम तुमको, तीस सेकंड दे रहे हैं, तीस सेकंड, स्पीड बढ़ाओ इंग्लिश पढ़ने की। पढ़ लिया, पढ़ लिया। Object is moved by conservative force A to C. A to C हम ऑब्जेक्ट को मूव करा रहे हैं बाय टू डिफरेंट पाथ, दो अलग अलग पाथ हैं। पहला पाथ कौन सा है? ए से बी, बी से सी, ए से बी, बी से सी, ठीक है। दूसरा बात क्या है? A to C direct, A to C direct जो दिखाया हुआ है, है ना। अब कह रहा है अगर सेकंड पाथ में ए टू सी वाले में, ए टू सी वाले में वर्क डन कितना है? ट्वेंटी जूल। कितना है वर्क डन? कितना है? ट्वेंटी जूल वर्क डन किया है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तो, कोई दिक्कत नहीं। अब कह रहा है कि ए से बी में ट्वेंटी सिक्स जूल है, ए से बी में ट्वेंटी सिक्स जूल है, तो बी सी में क्या होगा? नहीं, सी से बी में क्या होगा? सी से बी में लाने में वर्क डन कितना होगा? सी से बी में लाने में वर्क डन कितना होगा? अब भाई पाथ, कोई भी पाथ हो, पाथ पे डिपेंड नहीं करता वर्क डन, तो यहाँ से ले जाए या यहाँ से ले जाए, वर्क डन क्या होगा? सेम। तो हम लिख सकते हैं Work done A to C direct is equal to यहाँ का work done is equal to ये वर्क डन, है ना? क्लियर है? ये वर्क डन क्या हो जाएगा? A to B plus B to C, work done A to B plus work done B to C. वैसे लिखते कैसे हैं इसको? ए सी लिख देते हैं डायरेक्ट, है ना? तो वैसे लिख दे रहे हैं हम तुम्हें। ए टू ऐसे एरो लगाने की जरूरत नहीं है, वरना पेपर में आया तुम कहोगे एरो तो है ही नहीं। ए टू सी तो work done A C is equal to work done A B plus work done B C. तो ये पाथ का इज इक्वल टू ये वाले पूरे पाथ का। बड़े आगे ए सी का वर्क डन कितना है? ट्वेंटी। ए बी का वर्क डन कितना है? Twenty six. Work done B C कितना आ गया? Work done B C minus six joule. अब हमसे क्या पूछा है? सी टू बी बताओ। बी से सी ले आने में वर्क डन माइनस सिक्स हो रहा है तो सी से बी में कितना होगा? ये तुम कहीं भी लगा सकते हो, ये तुम जो प्रिंसिपल था ये कहीं भी लगा सकते हो। कंजर्वेटिव फील्ड में जाने में और आने में ले जाने वाला वर्क डन क्या होता है? एकदम उल्टा। अगर बीसी में इतना है तो वर्क डन सी से बी में कितना होगा? Minus of work done BC, minus of this minus six, कितना आ गया? सिक्स जूल। यहां तक कोई दिक्कत समझ में आ रहा है? हवा में तो नहीं हो रहा भैया। सी बी कुछ नहीं किया यार, इसका work done is equal to इसका प्लस इसका, पाथ पे डिपेंड करता नहीं, दोनों का सेम होगा। तो इसका मिल गया अपन को, अपन को चाहिए था इसका, उल्टा कर दिया, है ना। कहीं भी दो पॉइंट में लगा सकते हो ये प्रिंसिपल। <clears throat> बहुत ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ये क्या है, इतना पढ़ना है आज यार, बहुत सारा पढ़ना है। लेकिन इसमें क्वेश्चन बहुत सिंपल सिंपल आते हैं, दिख ही रहे होंगे तुमको, है ना। लल्लू मेन उसी पे कल वाला बहुत टफ था। कल वाले लेक्चर में कोई डाउट हो आराम डाल देना, तो सिक्सटीन ट्वेंटी के अलावा, है ना। टाइप्स ऑफ इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है? क्या what is equilibrium? पढ़ा है हमने भैया, सुकून चैन बोले तो नेट फोर्स जीरो।
अब नेट फोर्स ज़ीरो मतलब रेस्ट पे है लेट से लेट से मूविंग भी हो सकता है, कोई बुरी बात नहीं है कांस्टेंट वेलोसिटी से। लेकिन लेट से रेस्ट पे है अभी के लिए, है ना, सब सिंपली सिम समझने के लिए। नेट फोर्स ज़ीरो अब तीन कंडीशन देखो, एक ये रखा है, ये रखा है, ये रखा है, ये इंक्लाइन है ये ये वही वाला रोड है, गोल गोल वाला, ठीक है, रोड है। एक ब्लॉक यहाँ रखा है, एक यहाँ रखा है, यहाँ रखा है, तीनों रेस्ट पे हैं, तीनों खुश है एकदम, तीनों सुकून से बैठे हैं, कोई दिक्कत नहीं, तीनों में नेट फोर्स क्या है, ज़ीरो, तीनों रेस्ट पे है। लेकिन अगर थोड़ा छेड़ा छाड़ी की जाए, है ना, थोड़ी छेड़ा छाड़ी की जाए तो क्या होगा? एक काम करो, इसको हल्का सा पुश कर दो, हल्का सा पुश कर दो, पुश, हल्का सा पुश कर दिया, कहाँ जाएगा ब्लॉक? यहाँ गया, यहाँ पहुँच गया। अब बताओ क्या ये वापस आएगा? खूब बुला लो, आओ, नहीं आएगा, नहीं आएगा तो भैया गया, गया, वापस नहीं आया। इसको हम क्या बोलते हैं? अनस्टेबल। हम तुम्हें सही बता रहे हैं, पूरी फिजिक्स में एक यही टॉपिक है जो रियल लाइफ से जुड़ा हुआ है। तुम आज पढ़ाई कर रहे हो, है ना, मन लगा के, लेकिन तुम्हें हल्का सा भटका दिया जाए, हल्का सा, दोस्त आए, अरे यार क्या कर रहे हैं, चलो घूम चलते हैं, घूमना बुरी बात नहीं है। अब मान लो खेलने गए, बैडमिंटन खेलने गए, ठीक है, दो सोच गए दो घंटे खेलेंगे, दोस्त ने कहा अरे यार दो घंटे और यार क्या हो गया, नीट तो हो ही जाएगा, दो घंटे और, दो घंटे और। ये कहाँ होता है? इंस्टाग्राम रील देखने में, है ना, रील देखी तो तीन रील देखेंगे बस, दो और, तीन और, दो और, तीन और, तीन घंटे होगा रील देख रहे हैं। इसको बोलते हैं अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, कि हल्का सा कोई छेड़ दे और गया, वापस नहीं आया, ठीक है, गया वापस नहीं आया, चाहे इधर छेड़ो चाहे इधर छेड़ो, क्या बोलते हैं इसको? अनस्टेबल। अगर हल्का सा छेड़ दे, इसमें पुश करो, इस वाले में पुश करो, तो हल्का सा छेड़ोगे, धक्का दे दिया, यहाँ गया, क्या होगा? वापस आ जाएगा। ये क्या है? स्टेबल। एक दिन हमने गलती भी कर दी, एक दिन हमने तीन घंटे रील देख भी ली, लेकिन अगले दिन हम वापस आके पढ़ेंगे, हमारा इक्विलिब्रियम स्टेबल है। कितना भी छेड़छाड़ कर दो, कभी लेफ्ट चाहे राइट, वापस यहीं आना है, हमको पढ़ाई करनी है ना। एक बार हमारी मैडम है, ठीक है, हमारे दोस्त लोग कहते थे कि यार तुम लोगों का यार रिश्ता सही नहीं है, मजबूती नहीं है रिश्ते में। हमने कहा अरे बहुत प्यार करते हैं हम। क्या तुम तो करते हो, वो नहीं करती। मैंने कहा नहीं, हमको विश्वास अपने प्यार पे, अंधा विश्वास, अंधविश्वास है। तो उन्होंने कहा अच्छा तो एक दिन हमने उनको बहुत परेशान किया, दो दिन तक लगातार परेशान किया। जो उनको पसंद नहीं है वही काम किए, है ना? होता है ना, पोक करने की आदत होती है ना, खूब परेशान किया। भाई भग गई, आठ नौ दस दिन बाद आई, ठीक है, बहुत लड़ाई हो गई। तब हमको समझ में आया इक्विलिब्रियम स्टेबल नहीं है। <laughs> इक्विलिब्रियम तो है, सुकून में तो है साथ में, लेकिन स्टेबल नहीं है। इतना मत छेड़ो कि वापस ना आए, है ना। ये कैसा है? अनस्टेबल। छेड़ो और छोड़ दो, अगर वापस आ गया, वापस आ गया तो स्टेबल, चला गया नहीं आया वापस तो अनस्टेबल। इनको देखो, इनको पुश करो हल्का सा, ये उनको फर्क ही नहीं पड़ता। पुश करोगे यहाँ आके बैठ गए, अभी भी खुश है, यहाँ भी खुश है, यहाँ भी खुश है, यहाँ भी खुश है, हर जगह खुश है। इसको क्या बोलते हैं? न्यूट्रल। ठीक है, क्या बोलते हैं? न्यूट्रल। ये बात समझ में आती है? तो छेड़ो और छोड़ दो, अगर वापस आ गया तो स्टेबल, नहीं आया तो चला गया तो अनस्टेबल, कोई फर्क नहीं पड़ा तो न्यूट्रल, है ना। तो कहाँ रहना चाहिए अपन लोग को? स्टेबल इक्विलिब्रियम में। एक आध दिन भैया इधर उधर डगमगा भी गए, वापस शेड्यूल, है ना। तो ये कैसे होगा? हैबिट से होगा। अब इसकी एनर्जी देखें, एनर्जी कर्व बनाना है, ऐसे मूव कराएंगे तो एनर्जी क्या होगी ये बताओ। यहाँ तुमने शिफ्ट किया, ऊपर गया, कहाँ गया? ऊपर। ऊपर गया तो एनर्जी बढ़ गई ना। अगर हम पोटेंशियल एनर्जी बात करें, इसी एग्जाम्पल देख रहे हैं, ग्रेविटेशनल एनर्जी देख लो, हल्का सा पुश किया ऊपर गया तो एनर्जी बढ़ गई, एनर्जी बढ़ गई, तो ऐसे जाएगा तो एनर्जी बढ़ेगी, ऐसे जाएगा तो भी एनर्जी बढ़ेगी, तो ग्राफ ऐसे ही बन जाएगा। लो ये बन गया ग्राफ। और यहाँ इधर भी एनर्जी घट रही है, इधर भी एनर्जी घट रही है, ऐसा बन गया। लो जैसा शेप है वही वही एनर्जी का शेप है, है ना। ऐसे गया एनर्जी घट गई, नीचे आ गया ना, ऐसे गया एनर्जी घट गई, नीचे आ गया। यहाँ एनर्जी में कोई चेंज नहीं आ रहा, लो ठीक है। जैसे ही ये इंक्लाइन है वैसा ही ग्राफ है, कोई दिक्कत? सिंपल है, लल्लू है। अरे यार, अरे यार, अब ठीक है, क्लियर। <clears throat> ये तो हो गया तुम्हारा इक्विलिब्रियम। अब इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या होती है? Net force zero.
अब हमें एक बॉडी दी है if a force along X axis कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स है एक्स एक्सिस में लग रहा है, ठीक है, याद रखना एक्स एक्सिस में लग रहा है ऑन the body जिसकी वैल्यू दी है ये, फलाना ढिमका, है ना? तो कह रहा है कि इक्विलिब्रियम कहाँ होगा? Find the position and nature of the equilibrium और वो इक्विलिब्रियम कैसा होगा? स्टेबल की अनस्टेबल है? है? स्टार्ट कैसे करोगे? पहली बात तो चेक करना है इक्विलिब्रियम है कहाँ। इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है? नेट फोर्स ज़ीरो रख देते हैं। एक ही फोर्स है तो वही फोर्स ज़ीरो हो जाएगा। तो एक for equilibrium for equilibrium net force क्या होगा? ज़ीरो एक ही फोर्स लग रहा है। क्या होगा? Zero twelve equal to four x x कितना आ गया? Three x equal to three पे ब्लॉक रखा है। वाह यार, कितना सही बन गया। ब्लॉक रखा है और x equal to three पर रखा है और वो इक्विलिब्रियम में है। ये बात समझ में आ गई? अब पोजीशन मिल गई x equal to three अब हमको चेक करना है अनस्टेबल है कि अनस्टेबल तो क्या करेंगे? थोड़ा छेड़ो उसको पुश करो और छोड़ दो। वापस आ गया तो स्टेबल चला गया तो अनस्टेबल हाँ चला गया तो अनस्टेबल तो एक काम करते हैं, हल्का सा पुश करते हैं। कर दिया पुश खिसका के देख लो पुश मतलब खिसका के देख लो। वापस आ रहा कि नहीं आ रहा? मान लो हमने खिसका दिया x equal to four पे रख दिया। कहाँ रख दिया? X equal to four पे। अब देखो फोर्स कितना लग रहा है, तो यहाँ पे तो फोर्स ज़ीरो था। यहाँ पे फोर्स क्या था? ज़ीरो यहाँ पे फोर्स कितना था? ज़ीरो यहाँ पे फोर्स ज़ीरो नहीं होगा। तो यहाँ चेक करो फोर्स कहाँ लग रहा है। धक्का दे रहा है कि वापस ला रहा है? फोर्स पॉजिटिव है कि निगेटिव? करें चेक। हमने स्लाइडली पुश किया, इसको हल्का सा पुश किया, हल्का सा शिफ्ट किया, पुश किया, हल्का शिफ्ट करा के देखा। फोर्स की वैल्यू कितनी आ रही है? एग्जाम्पल लिया फोर फाइव जो भी देख लो, थ्री पॉइंट फाइव कहीं भी देखना देख लो। At x equal to four, force की वैल्यू कितनी आ रही है भाई साहब? Twelve minus four into four कितना आ गया? Twelve minus sixteen minus four newton. क्यों? ये हॉरिजॉन्टल फोर्स है ना, कौन सा फोर्स है ये? हॉरिजॉन्टल। तो हॉरिजॉन्टल में माइनस फोर का मतलब क्या होगा?
हॉरिजॉन्टल में माइनस फोर का मतलब क्या होगा? This is positive this is negative तो फोर्स निगेटिव लग रहा चचा। निगेटिव मतलब इस तरफ़, चार न्यूटन। तो ये फोर्स क्या करेगा? तो वापस ले आएगा ना, कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? वापस आओ, ठीक है? वापस ले आया, क्या हुआ? स्टेबल। तो x equal to three पे क्या है? स्टेबल। सर आपने पीछे क्यों नहीं किया इसको? लो पीछे करके देख लेते हैं। लो पीछे करते हैं। X equal to three पे रख के देखते हैं। हाँ x equal to three पे। X equal three पे चेक करो। ग्राफ से भी कर सकते थे, पर ये समझ लो ये इजी है। एक वैल्यू पुट करनी है बस। फोर कितना आ जाएगा? Twelve minus four into three कितना आ गया? प्लस फोर न्यूटन आ गया। प्लस फोर मतलब कहाँ? राइट साइड में। तो वापस वो उस दोनों फोर्स कहाँ ले जा रहे हैं? वापस x equal to three पे। यहाँ खिसकाया, इधर लग गया फोर्स, उल्टा। खिसका आने का उल्टा लग जाए। यहाँ खिसकाया, इधर लग गया। किस टाइप का ये? स्प्रिंग टाइप का है। है ना? स्प्रिंग फोर्स भी कैसा होता है? जहाँ खिसका उसका उल्टा लगता है, माइनस के एक्स, माइनस के एक्स, ठीक है? तो यहाँ भी माइनस फोर एक्स है, माइनस फोर एक्स, स्प्रिंग जैसा है ये, है ना? तो ये क्या है? स्टेबल। तो स्प्रिंग फोर्स भी क्या होता है? स्प्रिंग वाला इक्विलिब्रियम भी क्या होता है? स्टेबल। एग्जाम्पल लिख सकते हैं हम, ये स्टेबल है ना, स्टेबल। एग्जाम्पल क्या है? एग्जाम्पल है स्प्रिंग फोर्स, स्प्रिंग मतलब ये spring block system, spring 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 mass system, spring mass system stable equilibrium में होता है। ये तो मतलब अंधा भी बता देगा, है ना? आँखें बंद करके भी बॉल छू के, है ना, हल्की सी बॉल टच करो गिर गई, रेस्ट पे तो है, हल्का टच करो गिर गई, गिर गई, वापस नहीं आई, क्या है? अनस्टेबल। लिटरली एग्जाम्पल जो हमने बताया ये वाला, है ना। तो ये पोजीशन स्टेबल इक्विलिब्रियम की है, ये पोजीशन किसकी है? अनस्टेबल इक्विलिब्रियम की, और ये किसकी है? न्यूट्रल की। तो ये ये देख लो, यहाँ से देख लो, ये वाली पोजीशन स्टेबल की है, ग्राफ में भी ये वाली पोजीशन जो है, ये वाली x equal to ये क्या है?
अनस्टेबल। और यहाँ तो पूरा ही न्यूट्रल है, तो ये पूरा ही क्या है, हर पॉइंट जो है वो क्या है, न्यूट्रल। ये बात समझ में आती है? अब ये यहाँ पे ग्राफ से देखा जाए, ग्राफ से देखेंगे, अभी ग्राफ पे आएँगे, ग्राफ की स्टडी करेंगे अच्छे से। अच्छा, ये तो बेटा ग्राफ किसका था, क्यों? ये ग्राफ एनर्जी का था, है ना? किसका था? एनर्जी का। एनर्जी का तुमको पता है। ये फोर्स का ग्राफ है, ये ग्राफ किसका है? फोर्स का। अब कह रहा है कि इन दोनों में से स्टेबल इक्विलिब्रियम कौन सा है, स्टेबल इक्विलिब्रियम कौन सा है? शॉर्टकट से बताएँ। देखो ये हमने चेक किया था स्टेबल, ये कौन सा इक्विलिब्रियम था? स्टेबल। जो एक्स इक्वल टू थ्री है वो क्या आ रहा था? स्टेबल। तो ग्राफ बनाओ, ग्राफ बनाओ, फोर्स और एक्स का ग्राफ बनाओ, ठीक है। आधे क्वेश्चन तो कंपेयर करने से हो जाते हैं, हर जगह मेहनत मेहनत नहीं करनी होती है ना। क्या है ये? Y is equal to M X plus C है ना। सर जी क्या कर रहे हो सर जी? अरे बेटा पढ़ा काय के लिए है? ये y है तुम्हारा, y is equal to, तो लिख सकते हैं हम, यहाँ लिखते हैं <clears throat> एक मिनट रुक जाओ, ठीक है। F कितना है हमारा? Minus four x plus twelve, ये तो है। ये हमारा क्या है? Y, देखो फोर्स में y है ना, y में फोर्स है। ये हमारा क्या है? X में x है, x के बगल में क्या होता है? M, ये क्या होता है? C। तो slope negative, slope negative, C positive. Graph कैसा आएगा इसका? ऐसा आएगा। ये बात समझ में आती है? कैसा ग्राफ आएगा? ऐसा, ठीक है। यहाँ सी ट्वेल्व है तो ये कितना होगा? ये ट्वेल्व होगा, और स्लोप नेगेटिव है। तो जहाँ पे ग्राफ ऐसा हो, फोर्स और एक्स ग्राफ कैसा हो, तो ये कौन सा किसके लिए होता है? ये वाला इक्विलिब्रियम कौन सा होता है? जहाँ पे फोर्स जीरो है, ये कौन सा होता है? स्टेबल। हमने एग्जाम्पल से देख लिया, किससे देख लिया? एग्जाम्पल से, ठीक है, कि भैया ग्राफ ऐसा बन रहा है, इसका ग्राफ ऐसा बन रहा है। जहाँ पे फोर्स जीरो होता है, यहाँ पे फोर्स कितना है, यहाँ वाई कितना है, यहाँ पे जीरो, ठीक है, वो इक्विलिब्रियम होता है। लेकिन कौन सा इक्विलिब्रियम आया था?
स्टेबल। क्या हो जाएगा ऐसे में? स्टेबल। ऐसे में क्या होगा? अनस्टेबल। ये हमने स्टेबल ग्राफ बनाया है, किसका बनाया है? स्टेबल वाले का। ये स्टेबल का था, इसका ग्राफ बना दिया, तो हमें दिख गया कि ऐसा ग्राफ होगा तो स्टेबल। तो आप लिख सकते हो, यहाँ बनवा देते हैं, अगर ग्राफ ऐसा है, ठीक है, जरूरी नहीं है कि लाइन हो, कर्व भी हो सकती है। ऐसा है तो ऐसे में जा रहा है तो, और ऐसे में जा रहा है तो, तो ये कौन सा है? स्टेबल। ये कौन सा है? अनस्टेबल। ये याद रहेगा। अब हमें ग्राफ में रिसर्च नहीं करनी है, हमने एक क्वेश्चन में रिसर्च कर ली, एक क्वेश्चन में रिसर्च कर ली हमने, हमने निकाल लिया स्टेबल है, और उसका हमने ग्राफ बना दिया, तो हमें दिख गया इस टाइप का क्या होता है स्टेबल, तो इस टाइप का क्या होता है अनस्टेबल। लॉजिक से काम करेंगे भाई। दो पॉइंट पे फोर्स जीरो है यहाँ पे, एक बार फोर्स यहाँ पे जीरो है तो यहाँ पे जीरो है, तो एक्स वन और एक्स टू दोनों क्या है? इक्विलिब्रियम है। लेकिन जहां पे स्लोप नेगेटिव है वो क्या है? स्टेबल। एक्स टू क्या है? स्टेबल। इन दोनों में कौन सा स्टेबल है कौन सा अनस्टेबल है? तो एक्स टू क्या है? स्टेबल, और एक्स वन क्या है? अनस्टेबल। तो एनर्जी वाले की तो चलो ठीक है, हम समझ में आ गया था। एनर्जी वाले में क्या था, जैसा शेप होता है, है ना, वो ग्राउंड का या फीलिंग वाली बात है, है ना, फील ली हमने यहाँ तो स्टेबल अनस्टेबल की, जैसा इसका सरफेस का शेप होता है वैसे कर्व का शेप होता है, ठीक है। यहाँ लोएस्ट पॉइंट पे इक्विलिब्रियम है, कौन सा वाला? स्टेबल, तो यहाँ भी लोएस्ट पॉइंट पे कौन सा है? स्टेबल। यहाँ हाईएस्ट पॉइंट पे अनस्टेबल, तो यहाँ भी हाईएस्ट पॉइंट पे अनस्टेबल, ठीक है। यहाँ हर पॉइंट पे न्यूट्रल, यहाँ हर पॉइंट पे न्यूट्रल। लेकिन फोर्स ग्राफ में अगर नीचे जा रहा है ग्राफ, ये वाला इक्विलिब्रियम है ना, जहाँ पे फोर्स जीरो होगा, ये या ये इक्विलिब्रियम है, ठीक है। जहाँ पे नीचे जा रहा है वहाँ पे स्टेबल, जहाँ ऊपर जा रहा है वहाँ पे अनस्टेबल। कहाँ से देख लिया हमने? इस क्वेश्चन से देख लिया। हम तो ऐसे ही पढ़ते थे, हमने ऐसे ही पढ़ाई की है, जहां जो मिले ऐसे। अच्छा ये, ओहो, इसको कहीं भी लगा सकते हैं इसको।
तो भैया स्टेबल कहाँ पे है? एक्स टू पे है, एक्स टू पे स्टेबल। नहीं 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 नहीं, बस अब एक मिनट थोड़ा, चलो तुमसे हम पहले बीच में फिलोसफी भी पढ़ते थे, पता है, साइकोलॉजी फिलोसफी खुद भी पढ़ते थे, फालतू की बहुत एक्स्ट्रा है ना, फीलिंग आती है ना, कोट्स पढ़ो डेली, आह उसमें वो मिलता है, क्या मिलता तुम लोग बोलते हो ना, वो तुम लोग बायो के तुमको पता होगा, डोपामिन मिलता है ना, डोपामिन की स्पेलिंग हमें नहीं पता गलत है कि सही है। कोट्स पढ़ने से बहुत डोपामिन मिलता है, कोट्स ऐसा लगता है हमने ही लिखा हो कोट, है ना, कोट को पढ़ो, फील करो, स्वामी विवेकानंद जी, हम्म, शक्ति आ रही है, है ना, <laughs> ऐसा लगता है हमने कोट लिखा है, यार सही तो है। फिर एकदम तुम उसकी अपोजिट बात पढ़ो, ठीक है, विवेकानंद ने लिखा ये चीज़, ठीक है, सोक्रेट्स की पढ़ो, वो भी सही लगेगी, और बात उल्टी है एकदम। फिर उसकी पढ़ो, क्या नाम है, मार्क्स की, कार्ल मार्क्स की, उसकी भी लगेगी सही। तो कोर्स से क्या होता है, बस डोपामिन मिलता है, सेटिस्फैक्शन मिलता है, बस chemical of satisfaction. This is not the actual motivation. Quote से आपको बहुत कम, कोट से हमेशा आपको 10 मिनट की मोटिवेशन मिलेगी, और 11 मिनट बाद तो अरे यार एक और कोट चाहिए। तो मोटिवेशन नहीं मिलता कोट से, क्या मिलता है? एडिक्शन मिलता है। इसलिए मोटिवेशन काम नहीं आते। तुम देखना जो आम आदमी होता है डेली काम करता है, वो कोट से नहीं पढ़ता, वो एक कोट पढ़ लेगा उसको लाइफ में बिठा लेगा। और जो डेली कोट पढ़ रहे होते हैं बैठ के, बच्चे बड़े भी पढ़ रहे होते हैं, वो कुछ नहीं कर पाते, वो कोट ही पढ़ते रह जाते हैं। ये गड़बड़ है। कोट क्या होता है, कोट से एडिक्शन हो जाता है, फील आती है, वाह अच्छा हाँ अच्छा हाँ अच्छा हाँ। हम तो बता रहे हैं बेस्ट मोटिवेशन क्या होता है, बताओ, which is the best motivation. अच्छा एक तो होता है W I T C H, है ना, विच, वो नहीं, भूतनी वाली नहीं, which is the या what is the best motivation. आपके पास है 10 सेकंड, बताओ सबसे बड़ा मोटिवेशन क्या है संसार में। भगवान संसार बनाया है और चल रहा है, सब लोग काम कर रहे हैं, इतने लोग काम कर रहे हैं, दुनिया आगे बढ़ रही है डेली, टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ती जा रही है, क्या मोटिवेट कर रहा है लोगों को? पहली बात तो सबसे इंपॉर्टेंट है इंस्पिरेशन।
इंस्पिरेशन मतलब बातों से नहीं, कोई एग्ज़ाम्पल हो ना तुम्हारे सामने। जैसे मिल्खा सिंह ने जब वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा था, तब तक वो वर्ल्ड रिकॉर्ड था, तब तक सोचते थे कि वो कभी तोड़ा ही नहीं जा सकता, ठीक है? सोचते थे कि वो रिकॉर्ड तो तोड़ा ही नहीं जा सकता। जब मिल्खा सिंह ने तोड़ दिया, तब लोगों को लगा ये आदमी मतलब तब इंडिया को थोड़ा मानते थे, नीचे मानते थे फॉरनर लोग वहाँ के, क्योंकि इंडिया पे राज किया था। सोचते थे अरे इंडिया का आदमी ने इतना तेज दौड़ गया, उसकी हाइट भी कम थी मिल्खा सिंह की, पाँव भी छोटे छोटे पाँव थे, लंबा था नहीं, उसेन बोल्ट था नहीं। तो जब उसने वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया तब सबको आग लगी, अगर ये तोड़ सकता है, ठीक है, इसका मतलब रिकॉर्ड टूट सकता है। उसके बाद तेरह बार रिकॉर्ड टूट चुका है, तेरह बार, ठीक है, रनिंग का। उसेन बोल्ट ने खुद का ही दो तीन बार रिकॉर्ड तोड़ चुका है। सबसे बड़ी चीज़ इंस्पिरेशन, किसी एग्जाम्पल को देखो जो वहाँ पहुँच चुका है, वो कैसे पहुँच गया, हम भी पहुँचेंगे, है ना। और दूसरा सबसे बड़ा होता है एक्शन। एक्शन, सन सन नहीं, सन सन, action. Action is the best motivation. सुबह नहीं खुल रही आँख, जिम जाने का मन नहीं कर रहा, दौड़ लगाने का मन नहीं कर रहा, खुद ही उठाओ, फेंक दो रजाई, दौड़ लगा दो सुबह, ठीक है। जहाँ तुमने 20 दिन दौड़ लगा दी, 21वें दिन अपने आप आँख खुल जाएगी, अपने आप रजाई फेंक जाएगी, ठीक है। तो एक्शन नहीं समझ में आ रहा, सोचो मत, दिमाग को बंद करो, स्विच ऑफ करो, शरीर को स्टार्ट करो, दौड़ लगा दो। Action is the best motivation. पढ़ने का मन नहीं कर रहा, सोचो नहीं, सोचोगे तो नहीं पढ़ पाओगे। बैठ जाओ चुपचाप, किताब खोल लो, अब तो किताब खुल गई, अब तो पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। Action is the best motivation. किसी बंदे से इंस्पायर हो जाओ, कोई एग्जाम्पल पकड़ो जिसको तुम समझते हो कि हाँ हमें इसके ऐसा बनना है, है ना। लेकिन उसकी औ में नहीं जीना है, उसकी औ, औ मतलब क्या होता है कि वाह यार विराट कोहली, ओ my God छक्का मार दिया उसने, सेंचुरी बना दी। अरे उसने बनाई है, तुमने क्या किया, ठीक है। मिडिल क्लास पीपल की ये दिक्कत है, औ में जीते हैं, हम भी मिडिल क्लास हैं, हम भी आधी ज़िंदगी औ में जिए हैं, आज भी जीते हैं कई लोगों की औ में, वाह यार वाह यार। लेकिन फिर ये क्या होता है, फिर वही हो गया, उसकी खुशी में अपनी खुशी ढूँढने लगे, डोपामीन। खुद करना है जीवन में। इंस्पिरेशन का मतलब खुद विराट कोहली बनना है। इसका मतलब क्या है, खुद विराट कोहली बनना है, उसको देख के खुश नहीं होना कि ओ my Virat Kohli, है ना, I hate Anushka, ऐसा नहीं करना। सबके लिए बोलना है, सब लोग प्यार करते हैं विराट कोहली से, तो बनना है विराट कोहली, इंस्पायर हो जाओ उससे, उसकी और मत जियो कि वाह यार वो कर तो रहा है, हमें क्या ज़रूरत है करने की। आओ भैया, last topic, almost last topic, force और पोटेंशियल एनर्जी का आपस का रिश्ता क्या है? आपस का रिश्ता फोर्स कौन सा फोर्स? कंजर्वेटिव फोर्स। क्यों? किसकी वजह से होती है पोटेंशियल एनर्जी? फोर्स की वजह से होती है। पोटेंशियल एनर्जी होती क्या है? फंडामेंटल देखा जाए पोटेंशियल एनर्जी होती क्या है? देखो संसार में दो तरह के फोर्स होते हैं, अट्रैक्टिव, रिपल्सिव, है ना। अब जैसे ये पेन है और धरती को धरती अट्रैक्ट कर रही है, तो जब तुम उन उन फोर्सेस के अगेंस्ट वर्क करते हो तुम, अच्छा तो पास आना है, पास आना है? नहीं, नहीं आने देंगे, हाँ? तो मिलने वाले को तुम रोक रहे हो जबरदस्ती, उनके अगेंस्ट वर्क कर रहे हो, तो वो लोग भी गुस्सा हो जाते हैं, अच्छा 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 कब तक रोकोगे हमको, तो एनर्जी में स्टोर हो जाता है। जैसे ये मोबाइल कहाँ जाना चाहता है? नीचे, है ना, जा रहा है, जबरदस्ती इसको ऊपर ले जा रहे हो, नहीं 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 नहीं, दो प्रेमियों को मिलने से रोक रहे हो। <laughs> तो वही वर्क जो तुमने किया, तुमने मेहनत की ना, उसकी एनर्जी में स्टोर हो गया। जब भी कंजर्वेटिव फोर्सेस के अगेंस्ट वर्क करते हैं वो किसमें स्टोर हो जाता है? पोटेंशियल एनर्जी में। फॉर एग्जाम्पल अगर एच ऊपर ले जाओ तो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज कितना आता है? पोटेंशियल एनर्जी में चेंज कितना आता है? एम जी एच आता है कि नहीं आता? ठीक है, आता है। अब ये बताओ एम जी कितना है? अरे यार एच की आ रही, कोई याद कर रहा है। एम जी कितना हो गया? अपॉन एच, एम जी हो गया डेल you upon, ये क्या है, एच ऊपर ले गए, डेल वाई, वाई में कितना चेंज हुआ? Del U by del Y. अब लेकिन ये एम जी क्या है? फोर्स। पर कहने का मतलब ये है what is force? Change in potential energy per unit length, change in potential energy per unit length. पर ये तो मैग्नीट्यूड की बात है, किसकी बात है? मैग्नीट्यूड की। एक्चुअली में फोर्स जो है वो डब्बे पे कहाँ लग रहा है? नीचे लग रहा है। कहाँ लग रहा है? नीचे। तो फोर्स वेक्टर में देखें तो कितना है? माइनस एम जी, ठीक है। ऊपर जाने में पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही है, लेकिन फोर्स कहाँ लग रहा है? नीचे। तो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज पॉजिटिव है, लेकिन फोर्स क्या है? नेगेटिव। तो एक्चुअली में क्या होता है, फोर्स की वैल्यू होती है minus del U change in position per unit change in length या डिस्प्लेसमेंट। डेल वाई रख देंगे हम डेल आर, क्या रख देंगे? Minus del U by del R. Minus क्या है?
साइन क्योंकि फोर्स नीचे है, अपोजिट है, और एनर्जी फोर्स के अगेंस्ट जाओगे तो बढ़ रही है। तो ऊपर जाने पे एनर्जी बढ़ रही है, लेकिन फोर्स कहाँ है? नीचे। दोनों क्या एक दूसरे के अपोजिट, तो क्या आ गया? माइनस। ठीक है, अब ये तो कांस्टेंट फोर्स था। कौन सा फोर्स था? कांस्टेंट, कोई दिक्कत नहीं, कांस्टेंट बड़ा चेंज ले सकते हैं। अगर वेरिएबल फोर्स हो, कैसा फोर्स हो? वेरिएबल, क्या लेंगे? छोटा छोटा चेंज लेंगे तो minus D U by D R, minus D U by D R, यही तो लिखा है और क्या लिखा है, घूम फिर के वही बात लिखी है बस। ठीक है, जनरलाइज कर दिया, क्या कर दिया? जनरलाइज। फोर्स की वजह से ही पोटेंशियल एनर्जी चेंज होती है। देखो ऐसे में फोर्स है वाई में, एम जी चेंज हो रही है, ऊपर जाओ तो बढ़ रही, नीचे आओ तो घट रही है। क्या ऐसे में फोर्स है? हॉरिजॉन्टल में कोई फोर्स लग रहा है? नहीं लग रहा। तो ऐसे में चेंज नहीं हो रही है, जितनी यहाँ पे उतनी यहाँ पे, उतनी यहाँ पे, उतनी यहाँ पे। क्या ऐसे में लग रहा है कोई फोर्स जेड में? नहीं, ऐसे में भी चेंज नहीं हो रही। तो फोर्स ही पोटेंशियल एनर्जी को चेंज करता है। वाई में लग रहा है फोर्स तो एनर्जी चेंज हो रही है, एक्स में नहीं लग रहा चेंज नहीं हो रही है, जेड में नहीं लग रहा तो जेड में भी चेंज नहीं हो रही है। ठीक है, तो हवाबाजी जादू से फॉर्मूला नहीं आया, यहां से आया है एक्चुअली। ठीक है, अब क्योंकि एनर्जी होती है स्केलर और फोर्स क्या होता है? वेक्टर। तो फोर्स के वेक्टर में टुकड़े करोगे तो एफ एक्स आ जाएगा। जब एक्स वाला फोर्स देखेंगे तो minus D U by X में करेंगे, एफ वाई जो होगा, एफ वाई कितना हो जाएगा? Minus D U by D Y, और एफ जेड क्या हो जाएगा? Minus D U by D Z. यहाँ भैया थोड़ी मैथ का रोल है डिफ्रेंशिएशन का, तुम्हें अगर याद हो तो थोड़ा बहुत तो दिक्कत नहीं होगी। अगर पहली बार क्लास कर रहे हो तो भैया डिफ्रेंशिएशन क्लास पढ़ के आओ, वरना बहुत तकलीफ है। ठीक है, तीनों में अलग अलग निकाल लेते हैं, एक्स में अलग, वाई में अलग, जेड में अलग। अब क्योंकि यहाँ इस फील्ड में जो अपन की ग्रेविटी वाली फील्ड है, सिर्फ वाई में फील्ड है, फोर्स सिर्फ वाई में है, तो फील्ड एनर्जी सिर्फ वाई में चेंज हो रही है। लेकिन कई बार क्या होता है, थ्री डी में दी होती है, एक्स में भी, वाई में भी, जेड में भी, तो तीनों में फोर्स होता है, है ना। क्वेश्चन देख के समझ में आ जाएगा। Ton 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 ton.
आगे बढ़ते हैं। लो। अब भैया पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला दिया है, गौर से देखो इसको। इसमें x भी है, y भी है, z भी है। इसका मतलब x को चेंज करोगे तो भी एनर्जी चेंज हो रही है, y को चेंज करोगे तो भी एनर्जी चेंज हो रही है, और z को चेंज करोगे तो भी एनर्जी चेंज हो रही है। तो अगर x से एनर्जी चेंज हो रही है मतलब x में कोई फोर्स है, y में चेंज हो रही है मतलब y में कोई फोर्स है, और z से चेंज हो रही है मतलब z को चेंज कर रहे हो और एनर्जी चेंज हो रही है, इसका मतलब z में भी कोई ना कोई फोर्स है, तीनों में फोर्स है, तीनों निकालने पड़ेंगे। ठीक है, स्टार्ट करें। फोर्स पूछा है वेक्टर में, फॉर्मूला क्या होता है? F X D U by D X, minus का ध्यान रखना, हमेशा माइनस आएगा। एफ एक्स कितना हो जाएगा? Minus D U by D X, तो माइनस इसका डिफ्रेंशिएशन करना है एक्स में। एक बात बताओ, तुम लोग तो ठीक है, अगर तुम लोग इतना पता है, अगर हम एक्स में मूव कर रहे हैं, ठीक है, क्या वाई चेंज हो रहा है? नहीं, वाई तो ऐसे में चेंज होगा ना, वाई चेंज नहीं हो रहा, जेड चेंज हो रहा है? नहीं हो रहा, सिर्फ क्या चेंज हो रहा है? एक्स। जब आप dx move करते हैं, वाई और जेड चेंज नहीं होता, इसका मतलब वाई और जेड क्या है? कांस्टेंट। वाई और जेड क्या है? कांस्टेंट। तो जब आप एक्स में डिफरेंशिएट करोगे, एक्स में मूव कर रहे हो dx, Y और जेड चेंज नहीं हो रहा, तो वाई जेड क्या मानोगे? कांस्टेंट। कांस्टेंट का अकेले डिफरेंशिएशन क्या होता है? जीरो। अगर मल्टीप्लाई में नहीं अकेला है तो क्या होता है? जीरो। तो टू कांस्टेंट, वाई कांस्टेंट, पूरा constant, zero, three constant, Z constant, zero. Differentiation कितना हो जाएगा? Two x plus zero plus zero, क्योंकि यहाँ पे वाई और जेड क्या है? कांस्टेंट। सिमिलरली वाई में क्या होगा? Minus D U by D Y. अब एक्स और जेड क्या होंगे? कांस्टेंट। तो एक्स स्क्वायर भी कांस्टेंट, जब जब एक्स ही कांस्टेंट है तो उसका स्क्वायर भी कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है। माइनस जीरो, टू वाई क्या हो जाएगा? टू तो मल्टीप्लाई में है, वाई का हो जाएगा वन, तो two into one plus zero, और एफ जेड कितना आ जाएगा? Minus D U by D Z minus zero plus zero plus three into one, minus three minus two, और ये कितना था? माइनस टू एक्स। यहाँ तक कोई तकलीफ नहीं? तो हमारा फोर्स क्या आ गया?
Minus two x i cap, x में इतना, minus two j cap minus three k cap. तो भैया ध्यान देना, x में करोगे डिफरेंशिएट वाई जेड क्या होंगे? कांस्टेंट। Y में करोगे एक्स जेड क्या होंगे? कांस्टेंट। Z में करोगे तो एक्स वाई क्या होंगे? कांस्टेंट। यहाँ पे क्या है? यहाँ में x और z क्या है? कांस्टेंट। और यहाँ पे x और y क्या है? कांस्टेंट। ठीक है, इस पे आओ पहले, कितना क्यूट लग रहा है ये। ओ my God, energy सिर्फ x और y पे डिपेंड कर रही है। किस पे डिपेंड कर रही है? X और y पे। तो बस चलो ठीक है, z नहीं है, सुकून में है, खिचड़ी सी है, खिचड़ी सी, कितना क्यूट लग रहा है। अब कह रहा है कि एक बॉडी है जो इस फील्ड में है, इस फील्ड में है, उसकी पोटेंशियल एनर्जी ये है, है ना, उस पर फोर्स कितना लग रहा है, कहाँ पे? टू कॉमा थ्री पे। अगर वो बॉडी टू कॉमा थ्री पे रखी है तो उस पर फोर्स कितना लग रहा है, इसी की वजह से लग रहा होगा फोर्स। ठीक है, कितना होगा? एफ एक्स कितना होगा इस एफ एक्स कितना होगा? क्या होता है formula? Minus d u by d x, minus d u by d x. करें स्टार्ट, चलो ठीक है, माइनस लिख लिया पहले। अब x में डिफरेंशिएट कर रहे हो तो y constant है, y कोई नंबर मान लो, टू थ्री फाइव जो मानना है मान लो। और जब नंबर मल्टीप्लाई में होता है उसको नहीं छूते हैं, याद करो गाइस। थ्री एक्स की पावर फाइव का डिफरेंशिएशन क्या होता है? थ्री ऐसे लिख देंगे, फाइव एक्स की पावर फोर, याद आया? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अकेले x में कर रहे हैं है ना, तो y क्या है? कांस्टेंट, y को मत छुओ। X square क्या हो जाएगा? टू एक्स माइनस, यहाँ पे y क्या है? कांस्टेंट फिर से, तो y cube constant है, x का क्या हो जाएगा? वन। ये बात समझ में आई? अब मल्टीप्लाई करो माइनस, तो y cube minus two x y, ये क्या है? x पे फोर्स आया है, पहले y को लिख दिया, x square का टू एक्स हो गया, और y cube लिख दिया, x का कितना हो गया? वन। अब क्या रखना है? x की वैल्यू रख दो x और y की, तो थ्री का cube minus two into two into three कितना आ गया? Twenty seven minus two into two into three, रुक जाओ, two into two into three, three two जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, फिफ्टीन न्यूटन। हमने बस एक्स वाई पहले निकाल लिया एक्स और वाई में, फिर वैल्यू पुट कर दी एक्स और वाई की। सिमिलरली एफ वाई क्या होगा? सिर्फ डिफरेंशिएशन करना है बस ध्यान से, D U by D Y, तो माइनस, अब करेंगे वाई में, माइनस का ध्यान रखना हमेशा, वाई में करोगे, एक्स क्या है कांस्टेंट, एक्स स्क्वायर को नहीं छुएंगे, वाई क्या हो जाएगा वन माइनस एक्स को नहीं छुएंगे, वाई कितना हो जाएगा थ्री वाई स्क्वायर। तो भैया ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, three y square x minus x square minus x square, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, वैल्यू पुट करनी है, करो भैया, वाई कितना है थ्री, एक्स कितना है टू, टू का स्क्वायर लो nine, twenty seven, twenty seven two जा कितना होता है nine three twenty seven, twenty seven two कितना होता है fifty four, fifty four, fifty four minus four, fifty newton आ गया। तो भैया हमारा नेट फोर्स कितना आ गया, नेट फोर्स आ गया हमारा, एक्स में कितना है पंद्रह, वाई में कितना है पचास। क्लियर है, समझ में आया? फिर से देख लेते हैं। एक्स में करोगे डिफरेंशियल, वाई को नहीं छुएंगे, वाई कांस्टेंट मान लिया तो वाई को वैसे मल्टीप्लाई में है, y, y square, y, y cube जो भी है छोड़ दिया उसको वैसे ही। एक्स स्क्वायर का टू एक्स और एक्स का वन, फिर क्या किया माइनस अंदर गया, वैल्यू पुट कर दी, आ गया। बाद में फिर से अब वाई में कर रहे हैं, एक्स को नहीं छुएंगे, एक्स मल्टीप्लाई में है, नहीं छुएंगे, कांस्टेंट है। एक्स स्क्वायर लिख दिया, वाई का वन, एक्स को लिख दिया, वाई क्यूब का थ्री वाई स्क्वायर। गलती तो नहीं है, ठीक है। बड़ी में गलतियां नहीं होती, छोटे में होती है ना। ये बात समझ में आई। एक्स में डिफरेंशिएट करोगे वाई को कांस्टेंट हो जाएगा, वाई को भूल जाओ, कांस्टेंट समझ लो, और वाई में करोगे तो एक्स कांस्टेंट हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। ओ my God, आई आई आई, इस बार फोर्स दिया है, क्या दिया है फोर्स, और क्या पूछा है कि पॉइंट बॉडी को हम मूव कर रहे हैं A to B, A to B move कर रहे हैं, तो प्रिंटिंग मिस्टेक है। ए पे पोटेंशियल एनर्जी है टेन जूल, ए पे कितनी है टेन जूल है तो टू कॉमा थ्री पे कितनी होगी पूछ। टू कॉमा थ्री पे कितनी होगी? सुनाई दे रहा है? रिकॉर्डिंग हो रही है? ठीक है। बी पे कितनी होगी नहीं पता हमको। उल्टा हो गया इस बार। क्या हो गया? उल्टा। अब क्या करें? देखो देखो। <clears throat> एफ़ क्या होता है? Minus D U by D R, पढ़ा है हमने? ठीक है। डी यू कितना हो जाएगा? डी यू हो जाएगा माइनस एफ डी आर। या जगह नहीं है, क्वेश्चन लंबा है, क्वेश्चन लंबा है तो और जगह बना करते हैं। एफ कितना होता है भैया? Minus minus D U upon D R. Minus D U कितना हो जाएगा? F D R. D U कितना हो जाएगा? एफ डी आर। ठीक है, माइनस का माइनस इस तरफ आ गया, माइनस कहाँ आ गया? इस तरफ आ गया। तो अब क्या करेंगे? एक्चुअली में क्या होता है, डी यू होता है minus F dot D R. ठीक है, क्योंकि फोर्थ थ्री डी में है ना, फोर्थ किसमें है? थ्री डी में। तो डॉट प्रोडक्ट आएगा, जो वेक्टर है वो भी वेक्टर है, वो भी डिस्प्लेसमेंट भी वेक्टर है, ये स्केलर है। तो आंसर क्या आना चाहिए? स्केलर मतलब डॉट प्रोडक्ट। अब डी यू नहीं चाहिए, अब दोनों साइड कर देंगे इंटीग्रेशन। क्या कर देंगे दोनों साइड? इंटीग्रेशन। तो हमारा डेल यू आ जाएगा। डी यू का इंटीग्रेशन क्या होता है? D U D U D U D U, बहुत सारे डी you add हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा? Del U minus F dot D R. तो U final minus U initial minus F dot D R. इसको भी आप ऐसा फॉर्मूला याद कर सकते हैं, हमें याद नहीं है लेकिन हमारा तुरंत बन जाता है, है ना। आपको बनाने में टाइम लगेगा, पेपर में आपका टाइम होता नहीं है, तो हम लिखवा देंगे इसको। अब U B minus U A integration, ठीक है, फाइनल माइनस इनिशियल, माइनस कौन लिखेगा, एक और माइनस है। फोर्स कितना है? X square I cap Y J cap dot, क्यों? डी आर क्या होता है? छोटा सा डिस्प्लेसमेंट, तो डी एक्स आई कैप में डी एक्स और वाई में D Y, D Y J cap कर देंगे integration. U B minus U A minus X square D X plus y d y y y इसमें पूरा वाई वाई है, इसमें पूरा एक्स एक्स है है ना? एक्स का एक्स में वाई का वाई में। डॉट प्रोडक्ट लेना हमको आता ही है। अब भैया एक बात बताओ, जब ये पूरा एक्स है तो लिमिट भी काय की लगाओगी? एक्स की। शुरू में एक्स कितना था? वन बाद में कितना है? टू क्या लग जाएगी? वन से टू। वाई कितना था शुरू में? वन बाद में कितना है? थ्री वन से थ्री। प्योर मैथमेटिक्स है। प्योर क्या है? Mathematics. U B minus U A is equal to, सुनो सुनो सुनो, ये माइनस पूरे में था, ये माइनस किसमें था? पूरे में, तो माइनस अंदर जाएगा तो यहाँ भी क्या आ जाएगा? माइनस। अलग अलग कर दिया, ठीक है। तो ये हो जाएगा minus x cube by three, one से लेके टू तक, और ये हो जाएगा minus y square by two, one से लेके थ्री तक। तो यू बी माइनस ए पे कितनी थी? कितनी थी ए पे? टेन, टेन माइनस, माइनस को बाहर लिख लो, क्यों? Upper limit minus lower limit, तो टू का cube by three minus one का cube by three minus three का square by two minus one का स्क्वायर बाय टू। क्यों? Eight by three one by three, eight by three one by three seven by three, nine by two one by two, eight by two. तो U B minus ten minus seven by three minus eight by two, eight by two क्या होता है? फोर, फोर। तो हमारा गुरु यू बी आ जाएगा ten minus four minus seven by three, six minus seven by three. अब गलती नहीं हो रही, देख रहा हूँ इसमें गलती नहीं होती। Eighteen minus seven eleven by three. भगवान eleven by three please option होना चाहिए प्लीज, वरना हम पढ़ाना छोड़ देंगे, बच गए। ठीक है, तो ये फॉर्मूला लिखवा देते हैं, U F minus U I या del U final minus initial. तो ये भी तो रह गया अभी। डेल you क्या होता है? Minus F dot D R, यहाँ पे डी आर कितना है? D x I cap, D y J cap, D Z.
यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। इसको अप्लाई करना है, ये क्वेश्चन आ जाएगा, या तो बना लो उस टाइम पे फॉर्मूला, है ना। ये वही लिखा हुआ है, बस ये डिफरेंशिएशन फॉर्म में है, ये किसके फॉर्म में है, इंटीग्रेशन के। I know you hate maths, I also hate maths, पर क्या कर सकते हैं, फिजिक्स भैया ढांचा ही मैथ का है। चलो ये थोड़ा आते हैं। अब ये देखो <clears throat> फोर्स और ग्राफ दिया है एनर्जी का, ग्राफ किसका दिया है, एनर्जी का। हमसे पूछा है फोर्स। फोर्स क्या होता है, फोर्स क्या होता है, minus D U by D X, minus D U by D X. क्यों, यू क्या है, वाई, एक्स क्या है, एक्स। तो एक्चुअली में क्या लिखा है, D Y by D X. D Y by D X क्या होता है, स्लोप। तो ये क्या है, minus of slope of U X graph. याद आया, D Y by D X slope होता है। तो ये वाई है, ये एक्स है, तो माइनस स्लोप, तो फोर्स होगा minus of slope, minus of slope यहाँ पे you x curve में। तो भैया ये बताओ, जहाँ स्लोप और फोर्स देखते हैं, क्यों, जहाँ पे स्लोप पॉजिटिव है वहाँ पे फोर्स क्या होगा, नेगेटिव इन, सॉरी, जहाँ स्लोप पॉजिटिव है तो positive into minus minus, force क्या हो जाएगा, नेगेटिव। और जहाँ स्लोप नेगेटिव है, नेगेटिव इंटू नेगेटिव क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। जहाँ पे स्लोप नेगेटिव है वहाँ पे फोर्स क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। और जहाँ स्लोप जीरो है, जहाँ स्लोप जीरो है, zero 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 minus of zero क्या होता है, जीरो। ये बात समझ में आती है? Slope positive, positive into minus negative, force negative, slope negative, minus into minus plus, force positive, zero zero. तो इस ग्राफ से हम स्लोप चेक कर सकते हैं। फोर्स पूछा है ना, फोर्स कहाँ नेगेटिव है, फोर्स जहाँ नेगेटिव है चाचा, स्लोप क्या है, पॉजिटिव। तो इन सब में, इन पाँचों छहों सातों पॉइंट्स में स्लोप पॉजिटिव कहाँ है, कहाँ है स्लोप पॉजिटिव? एक तो यहाँ पे है स्लोप पॉजिटिव, स्लोप पॉजिटिव, एक यहाँ पे, दो ही पॉइंट पे स्लोप पॉजिटिव है, तो कहाँ आ गया, ए कॉमा जी, ठीक है।
अब फोर्स पॉजिटिव मतलब स्लोप नेगेटिव, स्लोप नेगेटिव कहाँ कहाँ है? सी पे स्लोप नेगेटिव है, डी पे भी स्लोप नेगेटिव है। चल भाई चल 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 चल। अरे कहाँ क्वेश्चन कहाँ गया? सी पे स्लोप नेगेटिव है, देखो याद करो, positive slope, zero slope, negative slope, याद आया? अभी अच्छे से पढ़ाया था स्लोप, बिना स्लोप पे कुछ नहीं होगा। सी पे स्लोप नेगेटिव है, डी पे भी स्लोप नेगेटिव है, ई पे भी स्लोप नेगेटिव है, तीनों पे स्लोप क्या है? नेगेटिव। तो फोर्स क्या होगा? पॉजिटिव। सी डी ई। अब गुरु अब अब फोर्स जीरो, फोर्स जीरो मतलब स्लोप जीरो, स्लोप जीरो कहाँ है? बी पे और एफ पे, बी पे और एफ पे। दो पॉइंट हो गए इक्विलिब्रियम के, एनर्जी ग्राफ है, है ना, ये हटा देते हैं। अब इसमें ये क्या हो रहा है? ठीक है, ये इग्नोर करो इसको। अब, अब, अब यहाँ तक तो ठीक है। अब क्या पूछा है? अब कौन सा, अगर तुमसे पूछे स्टेबल कौन सा अनस्टेबल, भाई तुमने बोला एफ और बी पे स्लोप जीरो है, स्लोप जीरो है, फोर जीरो है, कौन सा स्टेबल है कौन सा अनस्टेबल? यार पोटेंशियल एनर्जी ग्राफ तो याद करो, पोटेंशियल एनर्जी ग्राफ घंटा ना लो, ये वाला स्टेबल, ये वाला अनस्टेबल। तो बी वाला क्या है, ऐसा वाला क्या होता है? अनस्टेबल। और एफ वाला क्या है? स्टेबल। क्लियर हुई बात? एफ वाला क्या है? स्टेबल। यहाँ रख के देख लो ब्लॉक, और यहाँ रख के देख लो, ठीक है, समझ में आ रहा है? ग्राफ और मैथ का बहुत रोल है भाई। चलो, ओ my God, time कितना रह गया? पाँच छः आठ मिनट रह गए हैं। तुम भी थक गए हो, हम भी थक गए हैं, लेकिन फिर भी क्या करें, क्रैश कोर्स चल रहा भैया, क्रैश कोर्स। अगर चीज़ समझ में आ रही है और टाइम बचा है तो कोई बुराई नहीं। पावर क्या होता है? पावर, पावर नहीं भैया, वो पावर नहीं होता। पर हिंदेसी भाषा में क्या होता है? कार्य करने की गति। क्या राइटिंग है सर, है ना? Rate of doing work, rate of doing work, या कह सकते हो work done per second. Per second कितना वर्क कर रहे हो उसी को क्या बोलते हैं? पावर। मोटी मोटी भाषा में हर जगह यूज आती है पावर, याद रखना, फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो पावर होता है work done upon time taken. अगर कांस्टेंट पावर दी है तो पावर कितनी है? कांस्टेंट पावर है इतनी है, है ना, ये कांस्टेंट वाले केस में है। लेकिन अगर पावर चेंज हो रही है, पावर क्या हो रही है? चेंज, उसमें क्या होगा? वेरिएबल है पावर, तो दो आ जाती है ना, एवरेज और इंस्टेंटेनियस। एवरेज पावर क्या हो जाएगी? क्या हो जाएगी? Total work done upon total time taken. ये तो वही लिखा हुआ है, लेकिन भैया वो कांस्टेंट है, वो चेंज नहीं हो रही। ये एवरेज है, ये एक्चुअल नहीं है, क्या है? एवरेज। और इंस्टेंटेनियस क्या होता है? इंस्टेंटेनियस छोटा सा वर्क डन अपॉन छोटा सा टाइम टेकन, ठीक है। ये दोनों, ये, ये इंस्टेंटेनियस है पावर, और ये किसके लिए है? एवरेज के लिए, एवरेज पावर। ये कब यूज करते हैं दोनों? जब पावर क्या होती है? चेंज हो रही है, ठीक है। हर जगह यही यही कंसेप्ट है, जहाँ वेरिएबल है वहाँ दो आ जाती है, और जब कांस्टेंट है डायरेक्ट फॉर्म लगा दो। वर्क डन पर पर, पर सेकेंड, है ना, वर्क डन पर सेकेंड। अगर इसको देखा जाए, इंस्टेंटेनियस पावर का एक फॉर्मूला और होता है, D by D T of work. What is work? Force dot displacement. Force एक पल के लिए तो फोर्स चेंज नहीं होगा, तो फोर्स बाहर आ जाएगा, D S by D T. ये क्या होता है? वेलोसिटी। तो force dot velocity, instantaneous power. वहाँ डिस्प्लेसमेंट था, यहाँ वेलोसिटी है, बस कुछ नहीं, ठीक है। मोटर की पावर एग्जांपल ले रहे हैं, मोटर की पावर है मान लो 300 वॉट, कितनी है? 300 वॉट। तो वॉट का मतलब ये होता है, जैसे कहीं लिखी है, तो ऐसा यूनिट पावर क्या होती है?
वॉट ना? इसका मतलब ये होता है वन वॉट का मतलब work done upon time taken one joule per second. अगर मोटर 300 वॉट की है, इसका मतलब वो पर सेकंड कितना वर्क कर रही है? 300 जूल। ये समझ में आई? तो वही वर्क डन पर सेकंड है और कुछ नहीं है। यहाँ 300 वॉट का मतलब एक सेकंड में 300 जूल काम करेगी, इस हिसाब से बिजली खर्च होगी, जितना काम करेगी उतनी बिजली खर्च होगी, क्योंकि हीट ही एनर्जी है, है ना। अरे यार, अरे यार, अरे यार, एक सिंपल सा क्वेश्चन, दो टफ वाले अगली बार कराएँगे, टाइम बचा है एक मिनट। कि भैया पानी है, पानी नहीं है, पंप है। अरे अच्छे भैया पानी, एक पंप है, पंप मतलब मोटर, 200 किलो पानी वो 200 मीटर हाइट तक ले जाती है 10 सेकंड में। बहुत बढ़िया। 200 केजी वाटर, वाटर मास आ गया, कितनी हाइट तक ले आ रही है? 200 मीटर हाइट तक, तो हाइट तो वो ऊपर ले आ रही है पानी को मोटर, कितना वर्क कर रही है? M G H. Potential energy में दे रही है ना। एक्सटर्नल वर्क डन क्या होता है? क्या होता है external work done? External plus non conservative, del U plus del K. अगर यूनिफॉर्म स्पीड से जा रहा है पानी, कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है, काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं हो रही है, डेल you कितना आ गया? एम जी एच। तो भैया मोटर ने कितना काम किया? एम जी एच कितना आ गया? पंप ने मास कितना है? 200, जी है 10, 200, ओ my God, four into ten की पावर फाइव जूल, बहुत कम कर दिया, टेन की पावर फाइव जूल इतना काम किया है, कितने में? 10 सेकंड में। तो पावर कितनी हो जाएगी? Work done upon time taken, four into ten की power five upon ten joule per second, four into ten की power four watt, forty into ten की power three watt, forty kilo watt. Sir ji kilogram तो ग्राम में आ, किलो वजन में आता है भैया, किलो का मतलब होता है हजार, किलो का मतलब क्या होता है? हजार, किलोग्राम मतलब हजार ग्राम।
किलोग्राम का मतलब हज़ार ग्राम, ठीक है? तो फोर्टी किलो वाट मतलब फोर्टी थाउज़ेंड वाट। कुछ टफ था इसमें? नहीं। बाकी नेक्स्ट टाइम कर लेंगे और चलो थैंक यू दो तीन क्वेश्चन और ले आएँगे, जो होमवर्क है वो आपके डीपीपी में होंगे और कल आपको सारी डीपीपी कल मतलब आज सारी डीपीपी मिल जाएँगे, ठीक है? चलो बाय टाटा टेक केयर।